नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो चुनावी चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। देखिए, बिहार की राजनीति में एक बड़ी ही दिलचस्प चीज देखने को मिल रही है। चिराग पासवान जो एक वक्त पे नीतीश कुमार की नीतियों के खिलाफ हुआ करते थे, हमेशा उनके विरोध में जहर उगलने का काम करते थे, वही चिराग पासवान आज नीतीश कुमार का साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। कभी मुलाकात कर रहे हैं तो कभी उनका समर्थन दे रहे हैं। अब ऐसे में सवाल उठना तो लाजमी है कि आखिर इतना प्रेम क्यों उमड़ रहा है और इसका असर बिहार और देश की राजनीति पर क्या पड़ेगा। तो आइए इसी सवाल का जवाब ढूंढते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, आजकल जो चिराग नीतीश प्रेम देखने को मिल रहा है, क्या वजह है इसके पीछे कि चिराग को इतना प्यार क्यों आ रहा है नीतीश कुमार पे?
ठीक है, जो सवाल आप पूछ रहे हैं आत्मिया जी, सत्ता के गलियारे में यही सवाल पूछा जा रहा है कि ये जो हृदय परिवर्तन हुआ, केवल एक आदमी का नहीं, केवल चिराग की बात मत करिए, नीतीश कुमार की भी बात करिए, ये दोनों आदमी का जो दिल बदला है, क्या इसके पीछे आगे की सियासत है, या नीतीश कुमार ने ये सोचा है कि अब इनको माफ़ कर दिया जाए चिराग पासवान को, या चिराग पासवान ये सोच रहे हैं कि चचा तो हैं ही, अब आगे की सियासत बिहार में उनको करनी है तो चचा का आशीर्वाद क्यों नहीं लिया जाए। ये तमाम चीज़ों के बीच ये जो आप गुलदस्ता देते हुए फ़ोटो देख रही हैं चिराग पासवान का, जिसका भाव वही है कि सब लोग अपने अपने हिसाब से गोटियां फेंक रहे हैं। ये कोई सामान्य मुलाकात नहीं है। ये जो मुलाकात हो रही है लगातार, जो भी बिहार के पॉलिटिक्स को फॉलो कर रहे हैं और चिराग पासवान और नीतीश कुमार के रिश्तों को देख रहे हैं, वो लगातार इन चीज़ों को देख रहे हैं कि लगातार वो एक दूसरे के नज़दीक आ रहे हैं और इसका एक मतलब भी है, सियासी मतलब भी है।
सर, एक वक्त पे चिराग पासवान खुद मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे थे और वो नीतीश कुमार को समर्थन दे रहे हैं और नीतीश कुमार को लेकर ऐसा माना जाता है कि वो अपने दुश्मनों को कभी नहीं भूलते, फिर भी नीतीश कुमार सब कुछ भूल के चिराग के साथ हैं। तो दोनों का अपना क्या-क्या, वो जो कहते हैं ना कि क्या-क्या बेनिफिट है दोनों का इसके पीछे?
दोनों देखिए, एक तरफा तो प्यार होगा नहीं, प्यार तो दो तरफा होता है, हमेशा जानती हैं, आप भी जानती हैं, सब लोग जानते हैं कि प्यार दो तरफा होता है, ताली एक हाथ से बजेगी नहीं। तो ये दो तरफा प्यार है। और एक चीज़ आपने अभी बड़े मार्केबल बात बोली है कि नीतीश कुमार अपने राजनीतिक विरोधियों को माफ़ नहीं करते हैं। ललन सिंह इसके अपवाद हैं कि उन्होंने उनको राजनीतिक जीवनदान, अभयदान दे दिया। लेकिन चिराग के मामले में क्या हो रहा है? चिराग के मामले में जो चीज़ें बढ़ रही है, नज़दीकियां बढ़ रही है, इसका साफ कारण है कि बिहार की जो सियासत होनी है, 25 के चुनाव में, 25 के बाद जो होनी है, चिराग पासवान अपना स्पेस खोज रहे हैं बिहार की सियासत में। वो भी जान रहे हैं कि दिल्ली में एक मंत्री बन जाने से उनका राजनीतिक जो है सफ़र पूरा नहीं हो रहा है। आप उनके कार्यकर्ताओं से बात करिए, आपने खुद कहा कि मुख्यमंत्री का सपना लेकर वो बिहार की सियासत में है, तो वो जो नंबर एक की कुर्सी बिहार में है वो कैसे मिलेगी चिराग पासवान को? उसके लिए उनको भाजपा का भी साथ चाहिए, नीतीश कुमार का भी साथ चाहिए, या अगर कुछ परिस्थितियां बदली तो फिर राजद का भी साथ चाहिए। तो एक साथ उनको चाहिए। जानते हैं चिराग पासवान कि अकेले वो नंबर एक की कुर्सी पर नहीं जा सकते, लेकिन सीढ़ी कौन सी हो सकती है? भाजपा के साथ तो वो है ही, नरेंद्र मोदी का हनुमान है ही, लेकिन बिहार की राजनीति में नीतीश कुमार को इग्नोर करके कोई नंबर एक की कुर्सी पर पहुंच जाएगा, ये संभव नहीं है। और ये सत्य का ज्ञान चिराग पासवान को भी हो गया है। इसीलिए ये जो नज़दीकियां देख रहे हैं आप बढ़ने का, इसका एक मूल कारण यही है। अब आप कह रही हैं कि नीतीश कुमार को क्या फ़ायदा है, ये तो चिराग पासवान को है भाई कि नंबर एक की कुर्सी तक जाने के लिए वो अभी से धीरे धीरे अपना सफ़र आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन नीतीश कुमार के लिए क्या है? नीतीश कुमार के लिए है चिराग पासवान के पांच सांसद, बारह सांसद जनता दल यूनाइटेड के हैं और पांच सांसद हैं चिराग पासवान के, संख्या हो जाती है सत्रह, बहुत बड़ी संख्या है। दिल्ली में जो सरकार है उसका जो देख रहे हैं गुना भाग क्या चल रहा है, रोज़ तरह तरह की खबरें आती है कि आज सरकार में ये दिक्कत आ गई, सरकार में वो दिक्कत आ गई। जो नीतीश कुमार का अपना प्लान है बिहार के चुनाव को लेके वो पूरा होगा कि नहीं होगा, आरक्षण का मामला है, नौकरी का मामला है, विशेष पैकेज का मामला है, तमाम चीज़ें हैं। तो इससे निपटने के लिए क्या कर सकते हैं नीतीश कुमार? अगर सत्रह सांसदों का समर्थन एक मुश्त अगर मिलता है इंडिया ब्लॉक को, तो जो सपना देखा था नीतीश कुमार ने लोकसभा चुनाव से पहले कि भाई इंडिया ब्लॉक बनाते हैं और हमको मुख्यमंत्री का दावे, प्रधानमंत्री का दावेदार हमको लोग घोषित करेगा, हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे, जो उन्होंने कहा था, अपने स्लोगन वगैरह भी चलने लगे थे, बैनर पोस्टर भी हो गए थे, तमाम चीज़ें हुई थी। तो वो जो सपना टूटा उनका, क्या उस सपने को जोड़ने के लिए फिर लग गए हैं? और क्या चिराग पासवान की दोस्ती जो है उसमें एक अलाइनमेंट का काम कर रही है? नीतीश कुमार इसी प्रोस्पेक्ट में सारी चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। वो कहते हैं ना, दोनों दरवाज़ा खोल के रखते हैं नीतीश कुमार कि अगर कोई ऐसी परिस्थितियां बनी तो केवल बारह सांसद लेके हम ना जाएं, चिराग पासवान के जो पांच सांसद हैं इनको भी साथ लेके चले, ताकि जो है वहाँ पर एक अच्छी बार्गेनिंग की स्थिति हो और बिहार को हम वाजिब हक अपना दिला सकें।
सर, केंद्र में की राजनीति ठीक नहीं चल रही है या थोड़ी अनबन चल रही है, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन सर, आप कह रहे थे कि चिराग पासवान का जो फायदा है कि वो नंबर एक की कुर्सी तक पहुंचना चाहते हैं नीतीश कुमार का साथ लेकर, तो नीतीश कुमार के रहते वो नंबर एक की कुर्सी पर कैसे जा सकते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ने का ऐलान हो चुका है।
ऐलान और वादा बहुत होता है सियासत में। जब हम कह रहे हैं कि अगर केंद्र की राजनीति बदलेगी तो बिहार की राजनीति भी बदलेगी। अगर नीतीश कुमार वहाँ की एक नंबर की कुर्सी पर चल गए तो यहाँ की एक नंबर की कुर्सी तो खाली हो रही है ना। देखिए, सारी चीज़ें हो जाएगी ये हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन जो चर्चा है, अटकलबाजी है, लोग समीकरण लगाते हैं, चीज़ों को जोड़ते हैं, एक एक घटनाओं को आपस में जोड़ते हैं, और नीतीश कुमार जो सिग्नल देते हैं राजनीति में, खुल के कोई बात नहीं करते, वो सिग्नल देना शुरू करते हैं। अब जैसे मनीष वर्मा को देखिए, जनता दल यूनाइटेड में शामिल कराया जा रहा है, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी है, अब कह रहे हैं कि शामिल कराया गया है तो हो सकता है कि राज्यसभा से उनको मनीष वर्मा को ही भेज देंगे। तो घटनाएं एक दूसरे से जुड़ी रहती है सियासत में। अगर उनको शामिल कराया जा रहा है तो कहीं ना कहीं से राज्यसभा वाली चीज़ें नीतीश कुमार के दिमाग में होगी। अगर चिराग पासवान से गुलदस्ता ले रहे हैं, उससे लगातार मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं, चिराग पासवान की भी भाषा बदली हुई है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आगे का प्रोस्पेक्ट दोनों नेता देख रहे होंगे। हम ये नहीं करें कि खुल के राजनीतिक बात दोनों नेताओं के बीच हुई होगी, लेकिन एक सिग्नल देने की बात, एक पोस्चर देने की बात और एक ऐसी चीज़ें जो आगे भी मदद कर सकती सियासत में, उसको लेकर एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ें नीतीश कुमार और चिराग पासवान के बीच चल रही है। और कहीं ना कहीं से अगर ये चीज़ें सिलसिला आगे बढ़ेगा तो बिहार की सियासत और दिल्ली की सियासत दोनों में बड़ा प्रभाव पड़ेगा।
सर, नीतीश कुमार का समझ में आता है कि नीतीश कुमार को बिहार के लिए विशेष पैकेज चाहिए, नीतीश कुमार को नंबर एक की कुर्सी भी चाहिए, उनके पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो वो पूरा करवाना चाहते हैं नरेंद्र मोदी से। लेकिन चिराग पासवान खुद को नरेंद्र मोदी का हनुमान बताते हैं और चिराग पासवान के लिए उनके चाचा को दरकिनार किया गया लोकसभा चुनाव में और उनको पाँच सीटें दी गई, तो फिर इतने जल्दी वो कैसे धोखा दे सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को?
हमने धोखा देने की तो बात ही नहीं कही है। हमने क्या कहा? हमने यही कहा कि एक माहौल बनाने की कोशिश होती है, एक सिग्नल देने की ज़रूरत होती है, और भाजपा को धोखा देने की क्या बात है। आज अगर नीतीश कुमार कह दे कि भाई ठीक है, चिराग पासवान जो है अच्छे नेता है, युवा नेता है, बिहार के लिए काम करना चाहते हैं, इनको आगे बढ़ाया जाए, तो भाजपा की हिम्मत है क्या नीतीश कुमार की बात को काट देंगे? हम बात कर रहे हैं कि अगर नीतीश कुमार इंडिया ब्लॉक की तरफ जाते हैं सत्रह सांसदों के साथ, तब जो कुर्सी खाली होने वाली है आरजेडी की सरकार एमएलए है ना भाई, चुनाव भी होने वाला है ना। आप कल्पना करिए कि अगर आरजेडी की कल्पना पर ही ये खबर चल रही है और हम ये पूरा हम लोग कर रहे हैं कि आगे क्या हो सकता है संभावनाओं पर, तो अगर आरजेडी चिराग पासवान और नीतीश कुमार का कोई कॉम्बिनेशन अगर बिहार में बनता है तो आप क्या समझ रही हैं?
सर, अब अभी एक बात कह रहे थे कि अगर केंद्र में नंबर एक की कुर्सी खाली होगी तो बिहार में चिराग पासवान नंबर एक की कुर्सी पे बैठ जाएंगे। सर, लेकिन जब नंबर एक की कुर्सी खाली होगी तो राजद के साथ ही गठबंधन होगा, फिर तेजस्वी कैसे कुर्सी छोड़ देंगे?
हम कह रहे हैं कि बंद एक नंबर कुर्सी पर वो जा सकते हैं, वही जाएंगे ये नहीं कर सकते हैं। राजनीति में कोई टू प्लस टू फोर करके कोई काम नहीं किया जाता है, एक संभावना तलाशी जाती है कि भाई ये हो, ये करेंगे तो ये हो सकता है, ये करेंगे तो ये हो सकता है। कोई एकदम कैलकुलेशन नहीं है कि ये करेंगे तो ये हो ही जाएगा, ये कोई कैलकुलेशन सियासत में नहीं हो सकता है। अब पप्पू यादव ने बीमा भारती का समर्थन कर दिया रुपौली में, अब बीमा भारती जीत ही जाएगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। जीत सकती है कि पप्पू यादव का भी समर्थन मिल गया, लेकिन ये कैसे कह, कह देगा कोई कि वो जीत ही जाएगी। तो जो दोस्ती बढ़ी है उससे बहुत सारी राजनीतिक संभावनाओं का जन्म हुआ है। हम ये कहना चाह रहे हैं आपके प्रोग्राम में, चुनावी चौसर में आत्मजा जी, कि इस मुलाकात से बहुत सारी सियासी संभावनाएं पैदा हुई है बिहार में, और वो जो संभावनाएं पैदा हुई है वो बिहार की सियासत और दिल्ली की सियासत दोनों को प्रभावित कर सकती है। हमारा कहना यही है।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत धन्यवाद आपका।
तो देखिए, बिहार की राजनीति में अभी सबसे गरमाया हुआ मुद्दा जो है वो चिराग और नीतीश कुमार का बढ़ता हुआ प्रेम है। इसको लेकर कई तरह की अटकलें चल रही है कि आखिर दोनों का हृदय परिवर्तन जो है वो कैसे हो गया। चिराग पासवान अचानक से नीतीश कुमार के लिए इतना प्रेम क्यों दिखाने लगे और नीतीश कुमार भी आगे आकर उनके प्रेम को कैसे ले रहे हैं। तो ये सारी बातें चल रही है और इसके पीछे की जो वजह बताई जा रही है वह यही है कि कहीं ना कहीं भाजपा पे दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है, साथ ही अपनी जो बिहार के नेता है उनकी मांगे पूरी नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए ये लोग शायद आने वाले समय में केंद्र की सत्ता में भी बदलाव करने के बारे में सोच सकते हैं। और जो नीतीश कुमार और चिराग पासवान का जो प्रेम है इससे केंद्र की सत्ता में भी बदलाव देखने को मिल सकता है। अब वाकई में क्या होगा यह तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन आपको क्या लगता है कि चिराग और नीतीश का जो बढ़ता हुआ प्रेम है उसके पीछे की क्या वजह है? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।